मूल विशय है कि आप लोगों को अपडेट करना था दो चीज के लिए एक पहला चीज है कि दिल्ली में हमारा अत्ति प्रासा अपॉर्ण हुआ है उसका फर्स राउन मीटिंग हुआ है और उस मीटिंग में हमारा जो डिसकाशन हुआ है बहुत अच्छा रहा है बहुत पॉजिटिव रहा उसके बारे मैं आपको इंफॉर्म कर रहा था उसके बारे भी आपका कोई सवाल हो तो मुझे लगता है कि ट्रांसपेरिंस से जवाब देना चाहिए और दूसरा चीज है क हम लोग तुरुपुरा में साउथ तुरुपुरा में एक रैली करेंगे सॉलेडरिटी दिखाकर अपने माइनॉर्टी के लिए जो हिंदू बिंगॉली है चाकमाज है मॉग्स है कुकीज है क्रिस्चिंस है बुदिस्ट है उनके उपर जो अत्याचार हो रहा उनका जो एक मैसेज देने के लिए कि बंगलदेश को एक्सपोज करना चाहिए उनाइटिट निशन पर प्रेशर दालना चाहिए इंटरनाशनल प्रेशर दालना चाहिए जो हमारे माइनॉर्टी उससाथ हो रहा है सबसे पहले जो हम लोगों का मीटिंग हुआ है इन डेली फर्स राउंड अफ ती प्रासा अकॉर्ट सब बात डिसकास हुई है स्टेट गव्मेंट से दो ऑफिसर थे गव्मेंट अब इंडिया के तरफ से दो ऑफिसर थे हमारे संगठन से वी के रंखल और मेरा हमने सब इस्चुज में बात किया है और हमने और एक चीज डिसाइड किया है कि हर दो महने हम लोग मिलेंगे and we will discuss all issues relating to the constitutional rights, economic rights, political rights, land rights, language rights of the indigenous people of Tripura हमने और कुछ मुद्दे भी उठाएं है besides जो हम लोग हमेशा कहते हैं 10,300 test teachers के बारे भी हमने बात उठाया है हमने और एक बात रखा है कि NLFT ATTF accord के बाद 250 करोड अनॉंस्मेंट दिया गिया लेकिन बहुत लोग हैं Bengalis and Tribals जो insurgency में उनको बहुत खराब तरीके से एफेक्ट पिया गया था जिनके जान गई, जिनका घर जल गया, जिनको भे घर कर दिया गया, दुकान जलाया गया उनको भी कुछ मिलना चाहिए वाइलिंस में जो लोग affected हुए है और रिगार्डलिस ऑफ Bengali Tribals, Manipuris, Hindu, Muslim, Christian उनको भी कुछ मिलना चाहिए Government of India को हमने ये राइटिंग में दिया है हमने तीपरासा के बारे तो बात किया ही है लेकिन हमने Manipuri Community के बारे भी उनको भी एक Reservation मिलना चाहिए उनका भी एक Seat बढ़ना चाहिए तीपरा Assembly में उसके बारे भी हमने बात किया है रिगार्डिंग जो बांगलादेश में हो रहा है आपने देखा है कि दो दिन पहले हमारा प्रोटेस्ट निकला बांगलादेश High Commission के वहां में जो बांगलादेश में पिछले दिन से चल रहा है जब सशेक हसीना का सरकार हटी है और New Administration हाया है वहां में हमारे हिंदू, बिंगॉलीज, टीपरासा, चाक्मा, मॉग, मनिपूरी, खासी, कारो, जैंतियाज, कुकीज उनके उपर जो अतियाचार हो रहा है जो Christians के उपर अतियाचार हो रहा है जो बुद्धिस के उपर अतियाचार हो रहा है वो unacceptable है और जो थोड़े दिन पहले हुआ है ये हमको clearly लगता है कि ये planned है और अगर हम लोग आवाज नहीं उठाएंगे तो ये चलते रहेगा ऐसा नहीं है कि ये पहले नहीं हुआ है नुआखाली में ये पहले हुआ 40s में हुआ 50s में हुआ 60s में हुआ कुमिला में हुआ चाकला रोष्णबाद में हुआ कपताई डैम के तरफ उस समय बहुत जनजाती को हटाया गया बंदरबन में हुआ खागरचरी में हो रहा है ये कब तक चलेगा जब भी मौका मिलता है हमारे माइनौरिटीज को बताय जाता है कि ये आपका जगा नहीं है आप यहां से हटिए हम लोग क्यों हटेंगे वो जगा हमारा है हम लोग हजार साल से रहे है और अगर बंगलादेश अपना रवया चेंज नहीं करता है तो मुझे लगता है कि गवर्मेंट ओव इंडिया को युनाइटीड निशन्स में ये मुद्दा उठाना चाहिए और बंगलादेश को एक्सपोस करना चाहिए पूरे इंडिया को पूरे वर्ल के सामने बंगलादेश आज वर्ल का नमबर वान गार्मेंट मैनुफेक्चर रहे है उनके ओपर सैंक्शन लगाई है अगर कोई देश अपना माइनॉलिटीज को सुरक्षा नहीं दे सकता है systematically उनका घर को जड़ाय जाता है जहां में हमारा पूजा होता है हमारे औरत को उठाय जाता है तो जवाब तो देना पड़ेगा और अगर हम जवाब देते हैं तो वो लोग बोलता है कि हम लोग नौर्टीज को उठा लेगे नौर्टीज हमारा है यह सब स्टेटमेंट जो दिया जा रहा है मैं एक बात क्लेरी बोलना चाहता हूं गर्मेंट अव इंडिया थो टेक अ स्ट्रॉंग पूजिशन ऑन बंगलादेश नौर्टीज पीपल बंगलादेश पट अन गर्मेंट बंगलादेश मैं ऐसा कोई स्टेटमें नहीं देना चाहता हूं और मैं अपने दूसरे लोगों को भी बोलना चाहता हूं कि बांगलादेश में जो हो रहा है उसका ये मतलब नहीं है कि तुरुपुरा में इंडिया में हम लोग मुस्लिम के उपर भी अटाइक करें कि जब 26 कारिक को हमारा रैली होगा in solidarity with the minorities मैं आशा करता हूं कि तुरुपुरा का जो मुसल्माने वो भी हमारे संग कंदे से कंदे लगा कर खड़ा रहेगा और condemn करेगा भांगलादेश सरकार का action और मैं जानता हूं कि वो ऐसा कि ही करेंगा देश में आप अपने लोगों को ऐसे तरीके से बरताओ नहीं कर सकते और बांगलादेश हाई कमिशनर जो तुरुपुरा में बैठा है उनका क्या बयान है वो क्या steps ले रहे हैं इंडियन ambassador बांगलादेश ambassador to India उनका क्या बयान है ये भी हमको मालुप करना है अगर आज हम लोग सब जो तृुपुरा में रहते हैं आप पे देखा है आप लोगों का भी घर बांगलादेश में था हमारा है इस पार बीचंदर लाइब्री महारज वीर चंदर लाइब्री कमिला में जहाने पुरानी अतिहासिक किताब था उसको जलाये गया यह क्या चल रहा है और अगर हम कुछ बोलते तो हमको धंकी मिलता है सरकार में बहुत लोग बैठे हैं जो चुप है मैं चुप नहीं बैठने के वाला हूँ मुझे लगता है कि इसमें सब हमारे साथ है जो दिल का बात है आने वाले दिन में पूजा है अगर हमारे लोगों को फिर से पुजा के समय पीटा गया, मारा गया तो गभ्मेंट ब इंडिया को भी अभी से प्लानिंग करना चाहिए कि हम लोग इंटरनाशनली क्या अक्शिन लेने वाले हैं इस नोट ओली for the Hindu's इस फ। बुदिस्ट, for the Christians for everyone who is suffering right now यही मेरा बात था, if you have any questions, I can answer. कोई सवाल है, तो I can answer. बबबरा, पाप्लिक का एक सवाल है, जो NDC का जो इन्स्टाप्टीट वे एक्जाम का, कि जो भाई-बाई एक्जाम का है, उसको वजे चारना चाहता है? मुझे चित्थी मिल गया है, all my MLS से, मेरा personal view है, कि अगर कही में भी shortcoming है, तो मैंने दिली में भी अच्छा सवाल है आपका, मैंने अच्छा सवाल है यह बात रखा है, कि अपसे कोई भी exams हो, हमको state government को देना चाहिए, TPSC को देना चाहिए, JRBT को देना चाहिए, या कोई भी independent body को देना चाहिए, और उनी को exams कंदक करना चाहिए, क्योंकि यह मेरे MLS का भी, MDC का भी view है, और मेरा भी यह personal view है, कि जहां में भी क्योंकि कोई sign हो, कि कोई policy ठीक तरीके से follow नहीं किया गया है, वो सब को cancel करके, सब लोगोंको fresh chance दिया जाना चाहिए, और next time exam ADC नहीं करेगा, state government को करना चाहिए, या independent central agency को करना चाहिए, या independent central agency को करना चाहिए, तो बबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबब चाहिए, पू इस सब आपका है पुसर गोस्तो, और फ्री या को घंट आत को सी तो, मैं आपका पी का पिव भी, मेरा पी प्रसल इवफ चाहिए क्योंकि इसमें, इलेक्टिर का कोई हाथ नहीं है, और जहाँ में भी उघ्ली उठाय जाता है, या हमारा डूटी बंता है, क कि हम, justice should not be shown, it should be also seen to be shown. तो I think that, this is my personal view, और सबने चिठ्ठी लिखे भी दिया है, कि ये पूरा examination process, free of cost, किसी को दोबारा fees नहीं देना चाहिए, free of cost हमें ये state government को handle करना चाहिए. यही बात मैंने chief secretary से भी बात किया है, और दिली में भी जब हमारा meeting हुआ, तो मैंने कहा कि अगर ये होता है, तो अच्छा रहेगा, क्योंकि independently ही examination दिया जाना चाहिए. अब से पहले ADC में, जो भी CPM को vote करता था, जो भी voter था CPM का, उन्हीं को walk-in interview में नौकरी मिल जाता था. मैंने process को change करने के लिए interview लाया, written exam system लाया, लेकिन बहुत लोग है, जो चाहते नहीं है कि हमारे young youth को नौकरी मिले, वो चाहते है कि जैसा system चल रहा था, वैसी रहे, तो नाम खराब करने के लिए सब लोग ready है. तो मुझे लगता है कि अगर आप youth को chance नहीं देंगे, तो नहीं चलेगा. अब अगर ADC में ये लोग नहीं चाहते हैं, कुछ-कुछ ओफिसे, सब नहीं, बहुत लोग चाहते हैं, कुछ-कुछ लोग है, जो बहुत साल से बैठे हुआ है, तब सबसे अच्छा है कि इसको इंडिपेड़ेंट एजिए को दिया. What is the government going to find this black sheep in the system? The black sheep in the system is not only in EDC, it is in the entire state of Tripura. The job, I want to change the system. Unfortunately, I am suffering myself impersonally also. Corruption has become deep-rooted, but the fact is that if I give up today, then the young generation will never get a solution. If 99% people think it is wrong, then for 1%, I am not going to betray the 99%. Many people also, I had said that 10,323 teachers. I raised that subject in Delhi also. Because I think that I had given them a commitment, my personal commitment. People ask me, at least today it is not election. Still I have gone and spoken. So, I think that Tripura needs, after the floods, how many people have suffered? How many people are unemployed? And we need to come out with a clear policy. ADC and the state government, whoever it is, needs to also come out with a process where justice is seen to be done. And I think for that, we have to work too. I think it's a good question. I was with BK Rangfal, state government from the home secretary, tribal affairs secretary, Brijes Pandeji and Mr. Chakravarti. Central government from the joint secretary, AK Mishra and IB director. The meeting was very good. I have kept all my sub-points, and they also gave me suggestions. And we have agreed that the first agreements were made, but after a meeting for a year, two years, three years there was no meeting. So, we have kept all my sub-points, land rights, political rights, constitutional rights, language. In which, just like language, just like language, I can say something about it. Today, UPSC, if someone has an exam, they have to write in Bengali. They want to write, not only in TIPRASA, other communities are also there. They should have an option, like in Mizoram, Meghala, Manipur, to give an additional language, because many people are not comfortable in the Bengali language. So, I have said, keep Bengali language, don't forget it, but give another option. The government of India has welcomed us. The government of India has welcomed us that, yes, our representation is in the assembly. It is a delimitation, like in Assam, which has happened in Assam, which has happened here. After that, we have talked about political rights. Political rights, we have talked about the 125th Amendment. The 125th Amendment, which we should have talked about, direct funding, land rights. So, in all issues, we have talked about the government of India. Government of India also said that we have a good approach. Okay, I have not only talked about my siblings, brothers and sisters, I have also talked about the Manipuri community, the Tachabaghan community. and I have talked about it, I have also talked about them. So, I have talked about the Government of India. So, I have talked about everything. And we agreed that we will meet every two months. Next meeting will be in November. अब जब पहला बात होता है तो हम लोग अपना पॉइंट रखते हैं उव लोग अपना पॉइंट रखते हैं हमने राइटिंग में दिया है वो लोग भी चाहते हैं कि next meeting में ADC एक presentation दे regarding the problems of the council. Political representation में मैंने दिया है और November में अच्छे तरिपरा, there should be no violence, there should be no misunderstanding between T-Prasas and non-T-Prasas. I want my state to develop, I want T-Prasas to develop but I don't want Bengalis to suffer. I want Manipuris to come up but I don't want Chaabagans to suffer. This is of course our state. So मैं चाहता हूँ कि अच्छे तरीके से इसको लिया जाए. मैंने देखिए, ATTF-NLFT का 250 कोरोटा पैकेज आया है. मैंने कहा कि वह बहुत अच्छा चीज है. लेकिन जिन लोगों का घर जल गया, जिन लोगों को बेघर किया गया, जिन लोगों को मारा गया, प्रैबल भी मर स्कूल्स, कुछ स्कूल्स में पांट स्कूल्स स्कूल्स हैं, तिन लोगों को श्कूल्स नहीं है. तो मैंने Government of India को सउजेस्ट किया कि आप रेजिदेंशल स्कूल्स बनाईए, हॉस्टल को अप्रेट कीती है, तो क्लस्टर फॉर्म में हम लोग एटूकेशन दे सकते है. त पराम ने काया कि TET qualified teachers को नौक़ी मिलना चाहिए। यंग लड़के लड़के जो आज qualified है वो 5000, 10,000, 15,000 में डॉन बसको sacred heart में teaching कर दे हैं। और हमारे ADC में कुछ-कुछ teachers है जो class 10 pass है वो 17,000, 80,000 का नौक़ी कर दे है। suffer तो हमारे students ही होते हैं, तो उसके बारे भी मैंने suggestion दिया है कि उनको मत फटाई है लेकिन एक provision दीजे कि quality teachers को लाये जाए, quality health system को लाये जाए, quality health system को लाये, वो सब बात हो. You have also raised about the Manipuri community. I have asked for a seat to be reserved for the Manipuri community. Manipuri community has been a part and parcel of our society and I think that a seat should be also reserved for them. I have said that. I have given a commitment to the Manipuri people, Bishtupriya, Maitai, for a Manipuri speaking community, there should be a seat given to them. that not only Manipuri, let's say the Halam community. In Pani Sagar, Bhagbasa area, they have been asking for a Halam block. Ranglong, Darulong, Choray. I think it's a genuine demand. Why shouldn't we talk about it? I think we should do that. Within the same 60 or additional? Within the same 60. It's not up to me whether they want to take it to 70 or 60 but as of now it's 60, it should be 60. If you will hear it you should say. I think it's a huge problem. Yeah. It's a huge problem. I think I have already had a huge problem in Pani Sagar, it's a huge problem. The base in Pani Sagar, Phukas, which is hard to take it. They have been a lot more and more and more. They do the same thing for them. You can see it. If you don't understand, you must be the same. तृपुरा में तृपुरा का कल्चर अलगी। तृपुरा में मूर्ति का रक्षा भी मुसल्मान करते हैं। शूजा का मस्जिद भी महराजा नहीं बनाया। बुद्ध मंदर भी महराजा नहीं बनाया। Christmas 1903 में उजनता पहलेस में हमारा कल्चर अलगी। और हमको तृपुरा को पाकिस्तान नहीं बनाना है। जहां में हम लोग मैनोर्टी का रक्षा नहीं करते हैं। So, मुझे लगता है कि जो भी तृपुरा को next Bangladesh बनाना चाहता है। या next Pakistan बनाना चाहता है। वो इंडिया का चभी को ख़ला पनाया। मुझे नहीं लगता है कि 99% Muslims agree करते हैं जो बांगलदिश में हिंडू के साथ क्रिश्न के साथ क्या हो रहा है। तो हमें यह ऐसा कुछ नहीं करना चाहिए जहां में देश के नागरिक को हम अटक करें। और अगर यहां में 1% लोग गलत रास्ते में जा रहे हैं तो उनका काम है कानून उनको अरेश करेंगा। कानून उनको जेल में दालेगा। हमको कानून अपने हाथ में लिए। पिसले दो-तिन महीने पहले बांगले से में कोटा अंडूलन हुआ था। कोटा अंडूलन में विचंद्रल लाइबरी को तोरा गया जलाया गया। किताब जलाया गया। अचानक वहां कि इंजिनेस पीपल के उपर फिल से अटांग हो रहा है। अचानक वहां के लोग जमीन चाहते हैं। बंगलेज घट रहा है। उनको जमीन चाहिए। तो यह लोग मजब के नाम में, खाने के नाम में, कप्डे के नाम में, यह लोग हमेशा हमें टार्गेट करेंगा। मैंने यही बाग पहले कहा, यही चीज़ कुमिला में हुआ, यही चीज़ नौखाली में हुआ, यह 1940 में भी हुआ, 46 में हुआ, 56 में हुआ, 65 में हुआ। तो यह पहला बार नहीं हुआ है, लेकिन इंडिया हमेशा चुप बैठा गा। जब राइट सो कुमिला, 1946 में हुआ, महात्मा गांधी ने महाराजा वीर विक्रण को चिठी लिखा। इसी के लिए महाराजा ने जब जो शार्नार्थी थे उनको जगा दिए। लेकिन अब टाइम आया है कि इंडिया को भी स्ट्रॉंग एक्शन लेना चाहिए। हमारे माइनोर्टीज को प्रोटेक्ट करना चाहिए बंगलदेश में और बंगलदेश उनका बाप का नहीं है। हमारे लोगों का भी है। हमारा भी रियासत है। तो यह नहीं चलेगा कि यह जब भी चाहे हम लोगों को मारे पीटे बुले जाओ इंडिया। हम लोग जाए। यह हमारा जगा है, यह हमारा भूनी है, हमारा मंदर है, हमारा घर है। और अगर हिंदुस्तान ताकत से माइनोर्टीज के पिछे खड़ा बेता है। आप उनको इंटेलेक्शन मत बोली है। अगर बंदर शेर का राजा बनना, जंगल का राजा बनना चाहता है, तो बंदर तो शेर नहीं बनता है। बंदर सिर्फ एक पेड से दूसरी पेड में खूदेगा। उनको आप इंटेलेक्शन मत बोली है। पांच सेकंड लगेगा हमको दिखाने के लिए कि इंडिया क्या है। लेकिन हम ऐसा नहीं करना चाहते हैं। वह गर्मेंट और बंदर बंदर को उनको लगाम में लाना चाहिए। जिस देश ने बंगो बंदू, शेक मुझीब और रहमान जिसने अपना जान दिया बंदर देश के लिए। उसके उपर उन्होंने क्या क्या नहीं किया। रबना टेगॉर उसके मूप में उन्होंने काला लगा दिया। वो देश में एक चीज तो दिखा दिया गया है कि इनके ये लोग बैमान, इनके उपर एहसान फरामोश है। They are ungrateful. But मैं अभी भी बोल रहा हूं कि Government of India को एक clear policy लेना चाहिए। United Nation में Bangladesh को expose करना चाहिए। अभी पूजा आ रहा है। पूजा में फिर से ही लोग करेंगे। अभी अगर इंडिया ने strong step लिया। इसी के लिए 26 तारिक को हम लोग subroom में rally कर रहे है। दो बजे हमारा rally है। मैं appeal करता हूँ सब को, Bengalis हो, Chakmas हो, Tiprasah हो, Muslims हो, Christians हो, हम लोग सब subroom में rally करेंगे। solidarity दिखाने के लिए, हमारे brothers and sisters को बंगलादेश में हैं, ये काम दूसरे party को भी करना चाहिए था, लेकिन नहीं कर रहा हम लोग करेंगे। और हम लोग एक message देना चाहते हैं, कि आपको दो बार सोचना पड़ेगा, और अगर हमने international pressure रखा, सैंक्शन रखा, जैसा बंगलादेश में World Bank का पैसा आना बंद हुआ, ADB का पैसा आने बंद हुआ, तब ये लोग को force करके इनको हमारे लोगों को protection देता है। अगरा कुस लोगों का मानल के लिए जियो पोलिटिकल है, जियो पोलिटिकल अभी तो नहीं हुआ, ये देखो, एक policy है कि हम, इन हमारे लोगों को, मैंने यही तो कहा, ये एतिहासिक problem है, नौखाली में क्या हुआ, ब्रह्मन बाड़ी में क्या हुआ, आज कोई इतने लोग जो थृप्रा में है, कोई दिल ऐसी छोड़कर आगया थृप्रा, नहीं, मारा गया, मुर्डर किया गया, रेप किया गया, घर जलाया गया, मंदिर को जलाया गया, दो किया है, चछुचेस गट बढ़ मुर्णोंग्स वह बीटन आप, तो यह जो पोलिट किलनी, यह है क्रिमनल एक्ट, जो पोलिट किल हता है विह दूट टॉट कीव चिव पोलिट किल एक्ट, पाकिस्तान तो पहले से इंडिया का अगेंस्ता है। कि इंडिया सेंटिमेंट है। गबनेंड अगेंस्तान को भी पॉलिसी निकालना चाहिए। कि इन लोगों को एक सबक सिखाएजाए। तैंक यूू। तैंक यूू।